बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shukla study point में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के वीडियो के माध्यम से हम लोग चर्चा करेंगे संचार कौशल और व्यक्तित्व विकास से बनने वाले बहुत ही महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण 33 ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्नों के बारे में, यानी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के बारे में, जो कि B A B S C B com B S C A G B S C home science B B A B C A इन सभी के Sixth Semester में पूछे जाते हैं। Communication skill and personality development जो है ये आपका Co-Curricular Course है। 2024-25 में ऐसे ही प्रश्न आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, तो आप इस वीडियो को अंत तक देख लीजिएगा। छोटी सी वीडियो, ज़्यादा लंबी नहीं होगी, ठीक है। तीव्र गति से मैं आगे बढ़ूंगा और बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो ये एक प्रकार से छोटी वीडियोज़ के माध्यम से आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने का प्रयास है इस वीडियो के माध्यम से। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, मतलब पहला प्रश्न आ चुका है, देखेंगे सभी लोग। पहला प्रश्न है, क्रेस्मर के एथलेटिक प्रकार के व्यक्तित्व से मिलता जुलता व्यक्तित्व का प्रकार कौन सा है? तो क्रेस्मर के एथलेटिक प्रकार के व्यक्तित्व से मिलता जुलता जो व्यक्तित्व का प्रकार है वो है आयताकार व्यक्तित्व, ठीक है। ए ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। ओके, आगे बढ़ते हैं और भी चीज़ों को जानने का प्रयास करते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, बाल संप्रत्यय परीक्षण। बाल संप्रत्यय परीक्षण जो है किसने प्रतिपादित किया था? तो बाल संप्रत्यय परीक्षण को क्या कहते हैं? बाल संप्रत्यय परीक्षण को ही एक प्रकार से क्या बोलते हैं भैया? सी ए टी बोलते हैं। तीन से ग्यारह, तीन साल से लेकर के ग्यारह साल के बच्चों के लिए सी ए टी परीक्षण एक प्रकार से चालू किया जाता है। लियोपोल्ड बेलक महोदय एक प्रकार से इसके जो है सर्वे सर्वा है, इस, इस, इसको परीक्षण उन्होंने ही किया था, ठीक है। और इसमें दस कार्डों का प्रयोग किया जाता है बाल संप्रत्यय बोध में, ठीक है। यानी कि ये एक प्रकार से बाल संप्रत्यय बोध जो होता है, ठीक है, ये बाल अंतर्बोध परीक्षण भी इसको बोलते हैं, ये बात भी आप ध्यान रखेंगे। तो इसका प्रश्न क्या है कि बाल संप्रत्यय परीक्षण किसने प्रतिपादित किया था? तो लियोपोल्ड बेलोक ने। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया प्रश्न है। अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, रक्षा तंत्र यानी डिफेंस मैकेनिज्म का उपयोग दो व्यक्तिगत या व्यक्तित्व संरचनाओं में से किसी मतलब किस मानसिक संघर्ष को संभालने के लिए किया जाता है? रक्षा तंत्र का उपयोग दो व्यक्तित्व संरचनाओं में से किस मानसिक संघर्ष को संभालने के लिए किया जाता है? तो इदम और पराहम को, यानी कि इड और सुपर ईगो को, ठीक है, id, id ego and super ego. ये अवधारणा किसने दी है? ये अवधारणा दी है सिगमंड फ्रायड ने, ठीक है। तो रक्षा तंत्र का उपयोग जो दो व्यक्तित्व संरचनाओं में आपका जो आता है वो इदम आता है यानी इड, और आता है पराहम यानी कि सुपर ईगो। क्लियर? तो इसका ए ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, हरलाक महोदय ने मानव विकास की कितनी अवस्थाएं बताई हैं? तो हरलाक महोदय ने मानव विकास की आठ अवस्थाओं के बारे में बताया है। डी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, कार्ल जुंग अपने सिद्धांत को बताते हैं कि व्यक्तित्व के निम्नलिखित आयाम होते हैं। तो कार्ल जुंग जो है बताते हैं कि व्यक्तित्व में तार्किक तर्क शक्ति का समावेश होता है और व्यक्तित्व सामान्य अर्थ में चीज़ों वस्तुओं की धारणा से संबंधित है और व्यक्तित्व मन की अचेतन आंतरिक धारणा पर आधारित होता है। ये तीनों आयाम बताए हैं कार्ल जुंग ने। ऑप्शन नंबर इसका डी करेक्ट आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन आप देखेंगे, एक बालक के व्यक्तित्व के मापन की सर्वाधिक व्यक्तिनिष्ठ विधि कौन सी मानी जाती है? एक बालक के व्यक्तित्व के मापन की सर्व, सर्वाधिक जो व्यक्तिनिष्ठ विधि है वो मानी जाती है प्रश्नावली विधि। ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण, जिसको आप टी ए टी व्यक्तित्व परीक्षण बोलते हैं, तो टी ए टी व्यक्तित्व परीक्षण की मापने की ये क्या है? एक प्रक्षेपीय तकनीक है। ये क्या है? प्रक्षेपीय मतलब प्रक्षेपीय तकनीक है आपकी जो टी ए टी है। टी ए टी का पूरा नाम है थीमेटिक एप्रोसिएशन टेक्स्ट, ठीक है। इसका जो एक प्रकार से परीक्षण किया था मार्गन और मूरे ने किया था, ये बात आप ध्यान रखेंगे। टी ए टी को हिंदी में बोलते हैं प्रासंगिक अंतर्बोध परीक्षण, ये बात आप ध्यान रखेंगे। तो ये प्राक्षेपीय तकनीक है। अगला प्रश्न सोलह पी पी एफ परीक्षण, सोलह पी एफ परीक्षण आधारित है किस पर? तो सोलह पी एफ परीक्षण जो आधारित है कैटल के सिद्धांत पर आधारित है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा व्यक्तित्व का एक प्रक्षेपण परीक्षण है? प्रक्षेपण परीक्षण कौन सा इनमें से बताएं? तो शब्द साहचर्य परीक्षण ये प्रक्षेपण परीक्षण है। Option number C correct answer होगा। अगला प्रश्न अगला प्रश्न है, क्रेस्मर द्वारा व्यक्तित्व के कितने प्रकारों का उल्लेख किया गया है? बताइए। क्रेस्मर महोदय के द्वारा व्यक्तित्व के कितने प्रकारों का उल्लेख किया गया है? तो चार प्रकारों के बारे में क्रेस्मर ने बताया है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सी रक्षात्मक युक्ति नहीं है इनमें से? रक्षात्मक युक्ति कौन सी नहीं है? देखिए, युक्तिकरण, क्षतिपूर्ति और पहचान, ये सब रक्षात्मक युक्ति हैं। संगति रक्षात्मक युक्ति नहीं है। व्यक्तित्व मापन की सी ए टी विधि द्वारा अपनाई गई थी। किसके द्वारा अपनाई गई थी? तो किसके द्वारा अपनाई गई थी भैया? ये अपनाई गई थी बैलक के द्वारा, ठीक है, बैलक। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। बैलक महोदय विद्वान आदमी है। एम एम पी आई एक परीक्षण है जिसका उपयोग निम्न में से किसे मापने के लिए किया जाता है? व्यक्तित्व को। बिल्कुल राइट आंसर होगा, व्यक्तित्व को ही मापने के लिए एम पी पी आई परीक्षण करते हैं। अगला प्रश्न, अंतर्मुखी व्यक्तित्व और बहिर्मुखी व्यक्तित्व का वर्गीकरण किसने किया था? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, परीक्षा में कई बार आया है। कार्ल जुंग, कार्ल जुंग ने व्यक्तित्व को दो भागों में बांटा, एक अंतर्मुखी और एक बहिर्मुखी। अंतर्मुखी मतलब जो अपने में खोए रहते हैं, एक अकेलेपन वाले जो व्यक्ति होते हैं, और बहिर्मुखी जो सबसे हंस मिलकर के हंसमुख स्वभाव के होते बातचीत करते हैं। अगला प्रश्न, परसोना शब्द जो है, परसोना शब्द का सही अर्थ क्या होता है? परसोना शब्द जो है बेसिकली ये शब्द एक, एक प्रकार से लैटिन भाषा का शब्द है परसोना, जिससे बना है Personality. तो इसका मतलब क्या है? तो परसोना शब्द का मतलब होता है मुखौटा। ऑप्शन नंबर इसका बी करेक्ट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सी व्यक्तित्व मापन की व्यक्तिनिष्ठ विधि है? व्यक्तिनिष्ठ विधि जो है वो व्यक्ति इतिहास विधि व्यक्तिनिष्ठ विधि है। ऑप्शन नंबर इसका ए करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, कैटल ने व्यक्तित्व को के कितने सील गुणों की चर्चा की है? तो कैटल ने व्यक्तित्व के सोलह सील गुणों की चर्चा की है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। कितने सोलह गुण? सोलह सील गुणों के बारे में कैटल महोदय ने बताया है। आगे देखेंगे, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर आ चुका है। बहुत ही जबरदस्त प्रश्न है परीक्षा की दृष्टि से, बताने का प्रयास करेंगे। राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? देखें, प्रश्न निम्नलिखित में से कौन सा रिज्यूम का घटक नहीं है?
रिज्यूम का घटक कौन सा नहीं है बताएंगे। वीडियो को लाइक और चैनल पर सब्सक्राइब मतलब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कौन सा रिज्यूम का घटक नहीं है इनमें से? देखिए रुचि जो है रिज्यूम का घटक नहीं है, कौशल यानी स्किल होता है, शिक्षा भी है और संपर्क सूचना भी है, ये सब ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, साक्षात साक्षात्कार में आप रिज्यूम जो देते हैं उसमें किसी कार्य की रिक्त के लिए, किसी कार्य की रिक्ति के लिए आवेदन करने का आदर्श तरीका एक रिज्यूम यानी रिज्यूम जमा कर, करना है जो होता है। क्या होता है जो भाई? तो रिज्यूम जो होता है ये क्या करता है, ये उस विशिष्ट कार्य के लिए विशेष रूप से लिखा गया होता है। इसका डी ऑप्शन राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न, रिज्यूम में आपको अपना करियर लक्ष्य कहाँ रखना चाहिए? तो रिज्यूम में आपको अपना करियर लक्ष्य जो लिखना चाहिए वो उद्देश्य अनुभाग में लिखना चाहिए। इसका ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न, सीबी का क्या अर्थ है? सीबी का अर्थ होता है बायोडाटा, ठीक है, करिकुलम बीटी बोलते हैं सीबी को। Option number A correct answer होगा। अगला प्रश्न है, एक व्यक्ति प्रश्न है, एक व्यक्ति को अपना रिज्यूम तैयार करने के बाद क्या करना चाहिए? तो एक व्यक्ति को अपना रिज्यूम तैयार करने के बाद में त्रुटियों के लिए इसकी प्रूफ मतलब प्रूफ रीडिंग करें दोबारा से, अन्य लोगों से इसे प्रूफ रीडिंग करने के लिए कहें और इसे अच्छी स्थिति में रखें। डी ऑप्शन ये सभी। अगला प्रश्न है, कौन सा दस्तावेज आवेदक की व्यक्तिगत सूचना, शिक्षा, कौशल, कार्य अनुभव और गतिविधियों तथा रुचियों का संक्षिप्त सारांश प्रदान करता है? तो एक रेज्यूम प्रदान करता है। ए ऑप्शन करेक्ट आंसर होगा। किसी से पहली बार मिलते समय आपको ये सभी भावनाएं व्यक्त करने मतलब जो है बताएं, किसी से पहली बार मिलते समय आपको ये सभी भावनाएं व्यक्त करनी चाहिए सिवाय उदासीनता की, ठीक है, स्वीकृति, सम्मान और गर्मजोशी से बात करें, उदासीनता से बात नहीं करनी चाहिए पहली बार में। अगला प्रश्न है, आपकी लिंक्ड इन प्रोफाइल को अपडेट करने के लिए अनुशंसित आवृत्ति क्या है? तो आपकी लिंक इड मतलब के लिंक्ड इन प्रोफाइल को अपडेट करने के लिए आप नियमित रूप से ताकि वर्तमान उपलब्धियों और कौशल को दर्शाया जा सके। डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न, लिंक्ड इन पर कनेक्शन अनुरोध भेजते समय यह सलाह दी जाती है, कौन सी सलाह दी जाती है? तो इस पर सलाह दी जाती है एक सामान्य संदेश शामिल करें। Option number A correct answer होगा इसका। अगला प्रश्न, लिंक्ड इन पर साझा करने के लिए किस प्रकार की सामग्री सबसे उपयुक्त मानी जाती है? तो उद्योग से संबंधित लेख और अंतर्दृष्टि सबसे उपयुक्त मानी जाती है। सी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न आप देखेंगे, आपको किसी ऐसे व्यक्ति के कनेक्शन अनुरोध का उत्तर कैसे देना चाहिए जिसे आप व्यक्तित्व रूप से नहीं जानते, मतलब व्यक्तिगत रूप से आप जिसको नहीं जानते हैं, तो आप किसी ऐसे व्यक्ति की कनेक्शन अनुरोध का उत्तर कैसे दे सकते हैं? तो आप दे सकते हैं एक विनम्र संदेश भेजकर भेजकर पूछें कि आप एक दूसरे को कैसे जानते हैं। इसका सी ऑप्शन राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न, लिंक्ड इन पर अनुशंसा का अनुरोध करना या करने का उचित तरीका क्या है? तो लिंक्ड इन पर अनुशंसा का अनुरोध करने का जो उचित तरीका है वो है कि कौशल या परियोजनाओं को निर्दिष्ट करते हुए एक व्यक्तिगत संदेश में इसका अनुरोध किया जाए। बिल्कुल सी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। तो इस तरीके से आप लोगों ने बहुत सारे प्रश्नों को समझ लिया जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण थे। आप इन प्रश्नों की तैयारी विधिवत तरीके से कर सकते हैं SHUKLA STUDYPOINT पर। और एक चैनल मैंने और बनाया है आपका इसी परीक्षा की तैयारी के लिए, खास करके संचार कौशल और व्यक्तित्व विकास के लिए को करिकुलर मास्टर नाम से चैनल बनाया है। चैनल का नाम क्या है? को करिकुलर मास्टर। आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी। को करिकुलर मास्टर यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा, आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है। वहाँ पर कई सारे वीडियोज़ और कई विश्वविद्यालय के क्वेश्चन पेपर भी सॉल्व करवाए गए हैं, तो आप उस चैनल को सब्सक्राइब करके कई जानकारी ले सकते हैं। और बाकी कल आपको एक महासंग्राम या मॉडल पेपर आपको दिया जाएगा, ठीक है। धन्यवाद, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद हमारे से जुड़ने के लिए।